नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे channel Indian vlogger Naresh Kumari में। धनतेरस से दीपावली का पर्व शुरू हो जाता है। इस पर्व के मौके पर जहां सोना और चांदी खरीदना शुभ माना जाता है, वहीं इस दिन धन के देवता कुबेर और देवताओं के चिकित्सक धन्वंतरी महाराज की खास पूजा का भी प्रावधान है। वहीं इस दिन यम की पूजा भी होती है। माना जाता है कि इस दिन की गई पूजा से व्यक्ति यम के द्वारा दिए जाने वाली यातनाओं से मुक्त हो जाता है। हिंदू धर्म में धनतेरस को यश और वैभव, कीर्ति, सुख, समृद्धि का प्रतीक माना जाता है। धनतेरस की शाम को दीपदान किया जाता है और माना जाता है कि ऐसा करने से यमराज प्रसन्न होते हैं और इससे व्यक्ति की अकाल मृत्यु भी नहीं होती है। लेकिन इस दिन दीप जलाने का तरीका आम दिनों से अलग होता है। तो आइए आपको इस वीडियो के माध्यम से हम बताएंगे कि Yam Ka Diya कैसे जलाया जाता है। वैसे तो धनतेरस की शाम को मुख्य द्वार पर तेरह और घर के अंदर भी तेरह दीप जलाने होते हैं। ये काम सूरज डूबने के बाद किया जाता है, लेकिन Yam Ka Diya परिवार के सभी सदस्यों के घर आने और खाने पीने के बाद सोते समय जलाया जाता है। इस दीप को जलाने के लिए पुराने दीप का इस्तेमाल करें। उसमें सरसों का तेल डालें और रुई की बाती बनाएं। घर से दीप जलाकर लाएं और घर से बाहर उसे दक्षिण की ओर मुख कर नाली या कूड़े के ढेर के पास रख दें। साथ में जल भी चढ़ाएं और हाँ, बिना उस दीप को देखे घर वापस आ जाएं। धनतेरस का दीपदान घर की लक्ष्मी को ही करना चाहिए। इस दिन किसी भी धातु के बर्तन खरीदें और उसमें मिठाई भरकर घर में प्रवेश करें और धन्वंतरी जी, कुबेर जी और लक्ष्मी जी और गणेश जी को भोग लगाएं। माना गया है कि इस तरह पूजा करने और Yam Ka Diya जलाने से घर के लोग रोग, विपदाओं और दरिद्रता से दूर रहते हैं। वहीं ऐसी भी मान्यता है कि सोने, चांदी या पीतल के बर्तन खरीदने से घर में सौभाग्य, सुख, शांति और स्वास्थ्य का वास होता है। पीतल भगवान धन्वंतरी का धातु है, इसीलिए पीले रंग के धातु इस दिन खरीदना शुभ होता है। उम्मीद है कि आपको आज की ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में एक बेल नज़र आ रही है उसे भी प्रेस कर दीजिएगा।